Hello friends, welcome back to my channel. कैसे आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज का वीडियो जो है, ये वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। आ, पिछले दो महीनों से मेरा जो टाइम था थोड़ा सा इधर उधर हो गया था, बहुत सारी चीज़ें नहीं कर पा रही थी और आप लोगों के कमेंट कमेंट सेक्शन में बढ़ते ही जा रहे थे। बहुत सारे लोगों ने ऐसा क्वेश्चन किया है कि दीदी प्रेगनेंसी में हमें घी किस तरीके से लेना चाहिए नॉर्मल डिलीवरी के लिए और किस महीने से लेना चाहिए, किन लोगों को घी नहीं लेना चाहिए, ये सारी चीज़ें हमसे शेयर करें क्योंकि हमारी प्रेगनेंसी में आ, हमारी डिलीवरी होने वाली है और मेरी खुद की एक फ्रेंड है जिसकी डिलीवरी बहुत जल्दी होने वाली है। तो आज का जो वीडियो है, इस वीडियो के बारे में मैं अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगी, प्लस मेरी जो डॉक्टर हैं उनसे भी मैंने इस बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल की है जो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो मेक श्योर इसे लाइक कीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आती हूँ जो कि आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होती है। चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसको स्टार्टिंग के जो तीन महीने हैं बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। हमेशा डॉक्टर ये चीज़ आपको बोलते हैं कि इन तीन महीनों में आपको हैवी खाना नहीं खाना है, हमेशा हल्का खाना खाना है, ज़्यादा ऑयल मसाला नहीं खाना है। घी के लिए भी मेरे डॉक्टर ने मुझे मना किया था, पर ऐसा नहीं बोलूँगी कि सारे डॉक्टर मना करते हैं। घी के लिए मुझे मेरे डॉक्टर ने मना किया था क्योंकि मेरी प्रेगनेंसी जो थी थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड थी, तो इसके लिए बहुत सारी चीज़ें जो थी मेरी प्रेगनेंसी में मुझे मना की गई थी और हमेशा मुझे ये चीज़ बोला गया था कि आपको इस बात का ख्याल रखना है कि भूल के भी ये चीज़ें ना लो, तो घी मुझे मना था। जब मेरी प्रेगनेंसी सेवन मंथ की हो गई थी तब मुझे किसी ने कहा कि आ, आपको घी खाना चाहिए अगर आपको नॉर्मल डिलीवरी करनी है तो। हालांकि मेरी प्रेगनेंसी में डॉक्टर ने मुझे पूरे पूरे ही प्रेग्नेंट टाइम में मुझे घी खाने के लिए मना कर दिया था। अगेन मैं बोलूँगी कि मेरी प्रेगनेंसी थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड थी, इसकी वजह से आ, मैं अपनी पूरी प्रेगनेंसी में आपको बोलूँ तो एक किलो घी भी नहीं खाई हूँ, आधा किलो घी भी नहीं खाई हूँ <laughs> पूरी प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी घी नहीं खाया। अब बताती हूँ कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए अगर आपको घी खाना है तो कब से खाना है और कितना खाना है। जब भी आपको डॉक्टर कहती है कि आपका नॉर्मल डिलीवरी होने का चांसेस है तो आपको सातवां महीना कंप्लीट होने के बाद से आठवां महीना जब स्टार्ट होता है तब से आपको घी खाना है। अब घी कैसे खाना है, देखिए बहुत सारे लोग घी को खाने के साथ यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग दूध के साथ यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग चाय में डाल के घी खाते हैं, लेकिन क्या ये सही तरीका है? जो मेरे डॉक्टर ने बताया है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आप अपने डॉक्टर से भी एक बार कंफर्म ज़रूर कर लेना ताकि आपको सही आ, मन में कुछ भी गलत फलत ना चले, आपको भी ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। मेरे डॉक्टर ने मुझे कहा कि अगर आप नॉर्मल डिलीवरी के लिए घी खाना चाहते हो तो आप चाय के साथ मत लो, दूध के साथ मत लो। घी लेने का सही तरीका है, अगर आप नॉर्मल डिलीवरी के लिए करना चाहते हो तो, तो घी लेने का सही तरीका है कि एक कप गुनगुना पानी लीजिए और उसमें एक चम्मच घी डालिए। अब यहाँ पर एक चम्मच ही घी क्यों?
एक नॉर्मल जो बॉडी होती है अगर आपका सब कुछ सिस्टम सही है, आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत नहीं है तो आपको एक चम्मच घी आपके लिए इनफ है। लेकिन अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है, अगर आपकी पोटी क्लियर नहीं होती है, आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है तो आपको डेढ़ चम्मच घी लेना चाहिए और दिन में सिर्फ़ एक बार ही लेना चाहिए। आप दो से तीन बार नहीं ले ले सकते हैं। अब एक्सेस ज़्यादा घी लेने से आपका क्या होता है कि आपका वेट कुछ ज़्यादा गेन होने लगता है, बॉडी में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ने लगती है, फैट बढ़ने लगता है, तो ये बात आपको ध्यान रखना है। और घी भी आपको लेना है, अगर घर का बना हुआ घी हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपको गाय का ही घी लेना है। गाय का घी जो प्रेगनेंसी में बहुत ही लाभदायक होता है, उसका कोई भी नेगेटिव पॉइंट नहीं देखा जाता अगर आपकी बॉडी सब तरह से सही है तो। यहाँ पे मैं आपको फिर एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि हर बॉडी अलग होती है, हर बॉडी के सिम्टम्स अलग होते हैं, बॉडी रिएक्ट अलग तरीके से करती है, हर बॉडी की नीड भी अलग होती है। जैसे मेरी प्रेगनेंसी में डॉक्टर ने मुझे साफ साफ मना कर रखा था कि आपको घी नहीं खाना है, उसी तरह आपकी प्रेगनेंसी में हो सकता है कि आपको घी खाने के लिए डॉक्टर बोले और हो सकता है नहीं भी बोले। इसलिए कोई भी चीज़ स्टार्ट करने से पहले अपने डॉक्टर से इस बात को क्लियर ज़रूर करें और हर एक चीज़ डॉक्टर से पूछ के ही करें। ये वीडियो मैं बनाती हूँ इसलिए कि आप लोगों को ये जानकारी हो कि आप लोग अपने डॉक्टर से किस तरीके की बातें कर सकते हैं, कैसे पूछ सकते हैं, क्या क्वेश्चन आना चाहिए। मेरे टाइम में ये सारी चीज़ें बताने वाला कोई नहीं था और ट्रस्ट मी, अगर आप लोग मुझे शुरू से देख रहे हो, मीन्स जब से मेरी यूट्यूब जर्नी स्टार्ट हुई है तब से अगर हम आप मुझे देख रहे हो तो आप लोगों को पता होगा कि मैं अपनी होल प्रेगनेंसी के टाइम में कितनी तकलीफ़ पाई हूँ, जब प्रेग्नेंट नहीं थी उसकी कोशिश कर रही थी तब भी, भी कितनी तकलीफ़ पाई हूँ, ये सब आपको पता होगा। जब मैं कंसीव कर ली तब मैंने कितनी तकलीफ़ों का सामना किया है। तो मैं नहीं चाहती हूँ कि आप ऐसा कुछ करें जिससे कि आपको आपकी प्रेगनेंसी में किसी तरह की कोई दिक्कत हो। तो अगेन मैं बोलूँगी कि कुछ भी स्टार्ट करने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर पूछें। यहाँ पे मैंने जस्ट आपको एक नॉलेज दी है, आपको अपने अकॉर्डिंग आपके डॉक्टर से बात करनी है। बहुत सारे चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम नॉलेज के अभाव में हम डॉक्टर से कंसल्ट नहीं कर पाते, पूछ ही नहीं पाते। जैसा कि हमेशा बोलती हूँ कि आपको क्या खाना है, कितना खाना है, किस हिसाब से खाना है, कब खाना है, ये सारी चीज़ें आपको डॉक्टर बताएँगे, क्योंकि आपकी बॉडी अलग है, मेरी बॉडी अलग है, जो मैंने खाया है वो आप नहीं खा सकते। आप लोग बहुत लोग मुझसे पूछते हो कि दीदी आपको प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग होती थी, जैसा कि मैंने बताया है, तो आपको कौन सा इंजेक्शन पड़ा है। ये मैं कभी इंजेक्शन का नाम नहीं बताती क्योंकि वो इंजेक्शन मेरे लिए सही था, आपके लिए सही है या नहीं कैसे पता। इसलिए आपको हर चीज़ अपने डॉक्टर से पूछ के ही करनी है। बहुत लोग ऐसे भी होते हैं कि जो सोचते हैं कि प्रेगनेंसी नॉर्मल चीज़ है, सबके साथ होती है, कॉम्प्लिकेशन सबके साथ ही होती है। तो मैं बोलूँगी कि आज से 30 साल 35 साल पहले ना ये सारी चीज़ें बोली जाती थी, लेकिन आज के टाइम में ना लाइफस्टाइल ऐसी चेंज हुई है, हमारा सब कुछ चेंज हो गया है। कंसीव करना बहुत बड़ी बात हो जाती है और कंसीव अगर कर लिए ना तो वो नौ महीने का एक एक दिन बच्चे को गर्भ में बचाना बहुत बड़ी बात हो जाती है। इसलिए हर माँ को इस चीज़ के लिए सावधान रहना चाहिए, बहुत सावधानी से अपने हर एक दिन को काटना चाहिए। उसको एंजॉय भी कीजिए लेकिन अपना ख्याल भी रखिए। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जो भी मैं जानती थी, जो भी मेरे थॉट्स थे आपके साथ शेयर किया। अगेन मैं बोलूँगी आप एक बार डॉक्टर से अपने ज़रूर कंसल्ट करें। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाए। और भी किसी नए टॉपिक पे आपको वीडियो देखना हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करें। और ये वीडियो कैसा लगा हो तो आप भी कमेंट करें, इसके ऊपर भी कमेंट करें। और आप कुछ अलग चीज़ें हैं जो ऐसा जानते हैं नॉर्मल डिलीवरी के लिए तो आप भी यहाँ पे लिख सकते हैं, जिससे कि और लोगों को भी इस चीज़ों की नॉलेज हो पाए। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, बहुत सारा शेयर करें और ख़ासकर उन लोगों के साथ जो अभी कंसीव्ड है, प्रेग्नेंट है और उनको इस वीडियो की ज़रूरत है, तो उनको ज़रूर शेयर करें और अपने सारे सोशल मीडिया, व्हाट्सअप, फेसबुक सब पर शेयर कर दें ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। आप लोगों की सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है, जितना ज़्यादा हो सके हमें सपोर्ट कीजिए। इतना मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए तो आप लोगों को सपोर्ट करने की बहुत ज़रूरत है। जल्दी से सपोर्ट कीजिए, बहुत ज़्यादा अपना प्यार शो कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.